डॉक्टर सर्दारा सिंग जोहल दी पुस्तक है, रंगा दी गागर, जीवन चलका ए पुस्तक स्मर्पित है, उना अपनियानू, जिनानू मैं समझन को असमर्थ रेहा पहला लेक, बच्चपन बनाम बादशाही बच्चपन राब्धी दित्तीक अदुत्ती दाद ते अनूठी सुगात है इस बारे कईतार नावा हन, ते बद्दे लोक उच शिरेणियां च जम्मे बच्चेयानू, जनम तोई पूरी सकती नाल जिन्दगी दानबव कराउंदे हन कईता केंदे हन के जम्मे बच्चेयनू ठंडे बरफीले पाणी च डोबा दिता जानदा है जो बच्चा बाच्चदा है, उही तिबदी, सकत, सर्द, आब वो हवाविच जियोण दे सम्रत समझा जानदा है इस तरहां करन नाल जे बच्चा मर जाए तक कोई खास अफसोस नहीं कीता जानदा क्योंके समझ लिया जान्दा है के हुजा बच्चा इस वातावर्ण चज्यों ते सफल जिन्दगी निबौन दे समरत नहीं उच्च श्रेणी दे बच्चेयां दा बच्चपन सक्त पड़ाई सिख्या साधना ते करड़े अनुशासन विच बतीत हुन्दा है क्योंके समझ जान्दा है के बड़े होके इना दी जिन्दगी उच्च श्रेणी विच सौखी ते अराम नाल गुजरनी हुन्दी है आम लोका दे बच्चेयां दे बच्चपन काफी अराम ते खेट कुदच गुजर दे हन, क्योंकि एना वड़े होके जिन्दगी दे सारे जोखम चलने हुन दे हन एक किसम दा संतोलन है ओक्खे बच्चपन सोखी जुआनी ते बुड़ा पेविच जा सोखे बच्चपन ओक्खी जुआनी ते बुड़ा पेविच जे एक श्रेणी दे बच्चयानू जीवन दी एक पुड़ी मिल दी है, ता दुजी श्रेणी दे बच्चयानू दुजी आम तौर ते बच्पन ते मुडली जुआनी दी मेनत, पुर्शार्थ ते ओक्याई, पिछली जिंदगी नू परपूर ते सौखा करदन दे हन एस समा हत्थों गवाच्चा मुड़ पूरा नहीं हुन्दा, पर जद मैं अजदे बच्चे वेखदां, खास करके पबलिक स्कूलां विच पड़दे ने, ता देल हिल जान्दै, तर सोन्दै, के नपोले पाले कोमल फृरिष्टियान ते इना दे बच्पनों इस्तरा मदोड पार मदोड़ जान्दै, के बच्पने ना लेक तरे स्कार बन जान्दै, बस्तियान दा पार, बच्चे आंदी पार नलों विवद्ध हुनंदै, जिवें कीडियां अपने पार नलों वद्ध पार दे दाणे नू, जा खुराक दे टुकडे नू तूही जान्दिया हन, इस इस पारनाल जे कई साल बच्चा नर्म उम्रे चुक दै, कमर विच कज पैजान दा, दे काफी इमकान हन, इती बस नहीं, बच्चा कटों का छे सत कंटे ता स्कूल च काम कर दा, कारा के भी स्कूल दा दिता काम करना पन दा, उस स्कूल कोई वक्ती नहीं रह जान दा, जो ओख ठेड़न कुद़न, खरमस्तियां करन, जा मौज मेले च गुजार सके, क्योंकि इस स्कूल पुड़ाँ दे, काटते बच्चे तो आसावद रख दे हन, कमजोर बच्चे आनू टे उश्नावी पढ़नियां पैंदिया हन, ते कार्मापयां दी सक्ती भी चलनी पैंदी है, मै मैं कोई छे साल दी उमर च जाके पिंड दे स्कूल च कच्ची पहली जमाद च दाखल होया, उस वक्त दी कच्ची पहली जमाद आज दी केंडर गाटन समझी जा सक दी है, मैंनो उमर दा सही पता नी, क्योंकि मेरे मापयानू दा सिर्फ ये पता है, कि मैं बारां फगणू लोड़े वेड़े पैदा होया सी, साल केड़ा सी, उस साल मेरे ताया जी दर्रा खैबर दे नेड़े जमराओद फाच नौकरी ते सन, जित्ति उना नू मेरे बाप ने मेरे जनम दी खुश खबरी दित्ती, लालो हसाब, क्यों केड़ा साल सी, मैंनो स्कूल इस लालच ना जाया गया सी, क्यों थे एक मेरी हान दा मुंडा बगगा पड़दा सी, मैंनो ओदे नलक कुल आया जायेगा, क्यार असी कई साल तके जान दी नहीं सी, के बसता की हुंदा है, एक फट्टी, जेच फट्टी पोचन ले गाचनी, दूजे हाथ वेच कानी, कडी हुई कलम, त जे सूफ वली स्याई दी दवात हुंदी सी, जो सूफ मतलब लीर, पिजी हुण करके डुल दी नहीं सी, जे डुल भी जाये ता खाली नहीं सी हुंदी, बौता करके अलिफ बे ते गिंती दी लिखाई ता मास्टर जी जमीन उत्ते उंगली नली कराई जान दे सन, फट्ट सुख फट्टी ये फट्टी नू हवाज को मा के गौंदे सा, ते अपनी फट्टी दी मजबूती दी तांक बठोन ली, फट्टियां विच फट्टियां जोर दी टकराऊं दे सा, जे फट्टी टुट जाये तक रोम रमत भी हुंदी सी, नमी फट्टी दा खैर मिली जान द सोच दां के की अजदे बच्चे वी अपने अजोके इस बचपन नू लोचण गे, साड़े बड़े मास्टर जी कदे मार दे नहीं सान, सिर्फ कन फड़के पुले-पुले दब के मार दे सान, पर दो मास्टरां विच्चों एक मास्टर दुजे नाल दे पिंड आंदा सी, ओ मुंडेयां दी काफी छेले लांदा सी, मैं ता जिस दन साड़े बड़े मास्टर जांची राम स्कूल ना ओन, ता स्कूल ही नी सी जानदा जा फिर गया दी, ता खेस काऊंदा सी, स्कूल जानदी आदत कुछ मस्ती नाल जानदी सी, लेट नाल जान नाल जे के ते छोट ते मास्टर गुर्णाम सिंग दे ठेड़े चड़ गए, तो काफी मुरम्मत हो जान्दे सी. ये उस्ताद मेरी जानी काफी निकम्मां सी. एक वार बार सादे मुरब्बे फले चाल दे सन, ते कनकदी गहाई हो रही सी. अपने पेंड़ नू जान्दे ए मास्टर राज साठे केच रुक गए. ते मेरे पिता ते ताया जी नाल गल्लां कर दे सन, के माड़े पा गानू, मैं आ गया. मैं मास्टर जी नू सस्ची काल बुलाई, ता सैथ सुभाई ताया जी कैन लगे, मास्टर जी इन्ही सानू ता कदी सस्ची काल नी बुलाई, सिर्फ तो अनू ही बुलाँद है. मास्टर जी ने मैंनू किया इना नू भी सस्ची काल बुला, मैंनू ऐसी चक पैगई, मैं बार-बार कैन ते चिड़कन दे बावजूद सस्ची काल ना बुलाई. मास्टर जी काफी चित्थे बै गए दुझे दिन स्कूल जो काफी डंडा खड़ कया मेरी पाग थोड़ी पाटी हुई सी उन्हों पाड़ पाड़ के मास्टर जी महाराज ने मेरे सिर ते चंडियां गड़ देती यांदे कारनों थोर देता उन्हां देनांदे माप्यां देवी सदके जाए मेरे सिरों पाट़ी पाग दे चंडियां लाइना ते नमी पाग लादेती किसे ने एस मास्टर नू नहीं पुछया के ए क्यों कीता दुझे दिन जद बड़े मास्टर चांजी रामनों इस गल्दा पता लगा तो उन्हां ने मैनू बड़े प्यार नल समझाया ते दिलासा दिता केंज नी करीदा अपने मास्टर चीदा कैना मनी दे इना दुझा मास्टर चांज फर्क मैनू अजवी उसे तरहां साफ उगड़े होया दिखाई दन्दे जो ओदो मैनू मैसू सुन्दा सी मेरे विचार वेच मास्टरी कोई नौकरी नहीं जो व्यक्तिये नू नौकरी जा कमाईदा साद नहीं समझ दा वो उस्ताद नहीं हो सकता सारे मास्टर उस्ताद नहीं होंदे आज कल बोते ता कोई होर नौकरी ना मिलन करके स्कूलांच मास्टर आ लग देने जे हो जी कोको, हो जे कोको दे बच्चे ए सिलसला अग्गे तो अग्गे तुरे आंद है ए साड़े समाज वेच बच्चेयां दे बच्पन दा कच्चूमर निकल रहे है दो पईयां के दरे गईयां ए सब कुछ दे बाव जूद बच्पन बड़ा सुआदला सी अज हैरान होई दै के पहली दूजी जमाज चे कई वार कच्चे तो बगैरी स्कूल चले जाई दा सी लंबे-लंबे चा ग्यान चे पता ही नी सी लगदा के कच्चा पाया भी है के नहीं जदो के ते मास्टर जी नूँ पता लगजए ते कान खिचे जान ताहीं आप नूँ वी चेता होंदा सी के कच्चा नी पाया फेर कर नूँ दुड़ा देता जानदा सी ते कच्चा पाके मुड़ क्लास जा बेठी दा सी एक नमूना है बचपन दी बेपरवाई जमाज दा जो मैं ते उस विड़े दे वी द्यार्थियाने मानी अजदा बच्चाई हो जे बचपन दा सुपना वी नी ले सकता पिंडा में चाम तौरते मीन आपवेता लोग याग कर दे सन उस योगज पुन्वें चौल मतलब जर्दा वंडे जान दे सन इत चौल इननी वदिया बनाय जान दे सन के थाली जांके से बरतंदी लोड़ी नी सी पैंदी पिंडदियां जनानियां साधियां तायां चाचियां दादियां चौल वंडदियां हुंदियां सन गुर्दवारे लंगर बेच एक वार असी आठनों साल दी उमर होएगी चॉल लेन गए चोड़ी ये चग्गे दी अग्गे कीती ता दपके पई पाज़ो है तो फेर गए ता फेर दपके पई जद तीजी वार गए चॉल ता चोड़ी च पादते पर नाली कान भी खिचे खिचे गए खसमा खाणेयों कोड़ेयां जड़े हो गएयों कच्छादा पालेया गरो ए आलम सी साड़े बच्पन दी बादशाही दा लायलपूर नीली बारदा इलाका काफी खुशक सी जित्थे तसील जड़ा मळांच मेरा पिंड चक नंबर इक सो चार समरा जंड़े आला गुगेरा बरांच दे सी स्यालनू काफी तो दलते मिट्टी हुंदे सी शाम तो हुने रहुंदे तक चोड़ियां चोड़ियां सड़का विच पिंड दे एक सिरे तो दूजे सिरे तक खिदो खुंडी खेड दे आनू कसी इट कही कार ले जान दे सान कई वरी जान बुझ के लुक जाई दा सी ते कार देर नाल जाई दा सी के दुद रोटी तो छुटकारा हो जाए मलकड़े जे लिबडे ते बड़े रजाई चे जावड़ी दा सी स्वेर नू पामे फेर खचाई होंदी सी पर साड़े बचपन वीचे खेचाई कोई मायना नी सी रख दी बापू ता काफी सक्त तबियत दे सी पामे मार दे कदी भी नहीं सी डारी बहुत सी पर चाचा जी दूरों जोर नल थपड को माखे लें दे सान साट ता लग दी नहीं सी सुगों मस्ती होर चड़ जान दी सी हुन कई वर सोचदां थी हैरान हुनदा के किवी होया के इहो जै महौल चे लंग गया एक बच्चा एक सिरकड परफेसर वाइस चांसलर ते परदान मंतरी दी एक नॉमिक एडवाइसरी कॉंसल दा मेंबर तक भी बढ़ गया पेंड दी सोसाइटी बच्चियां ले किन्नी प्यारी हुन दी है ये सिर्फ ओही जान सकदा जिने अपना बच्पन पेंड चमानेयां हुए पेंड दे सारे यां बच्चियां ले चाहे उजटान जीमें दारां दी हुन चाहे कामयां कमयां दे बच्चे हुन पेंड दे सारे वड़े बंदे चाचे ताए बाबे आते सारे यां और ता वड़ियां पेंड पुआ चाचियां ताइयां बे बे आत हुन दियां हां किसे बचे ने किस दे करों रूटी खाली, कित्थे गेड़ दे, कोई नी सी देखदा जा बर्ज दा सारे आंड गवांड दे बड़े-बड़े मुंडे कुडियां सके पैना प्रावामां खेड़ दे सी ते कदी किसे ने रोकन दा सोचया तक भी नहीं सी पिंड दी हर कुडी सकी पैन दा दर्जा रख दी सी ये ऐसास उस वक्त दा काइम हुया आज तक भी दिल विच उमें दा उमें वस्त है इस ऐसास दा एकन मुनना दस्ता पाकिस्तान बढनते सी बैल गड़ेयां रही पिंडो निकले कुछ दिना बाद जाद शैरां शैर जड़ा माला नेड़े गड़ेयां नियां डारां विचकार मैं ते पिंड दी एक मुटे आर कुडी ते दो अधखड बज़ुर्ग मज़ां हक्की आउंदे सां एक पुली टोटा नाल पिछले गड़े पिछे रहागे ते अगले कोई अध़ा में लगगे निकल गए इनेनों मुसल्मान जांगली ताडवियां ने मज़ांखों ले चवियां बर्चियां नेजियां तलवारा नाल साड़े ते हमला कर देता उदों सब तो वड़ा फिकर मैंनों अपनी गवांडी कुडी दा होया एक मज़ ता पजा ले ते रोली पाई पर नाली कुडी नू बाहूं फ़ड दुड़ा के बचा ले बकी सारा माल लुट्या गया जदों तक अग्यों दोड़ के कुमक मिली सुवाए एक मज़ ते एको से लड़की तो सब डंगर मालों जांगली पजा के ले गए पर उस कुडी नू बचा के मज़ आदा कोई अफसोस ही ना रहा ए सन बलवान होई पैन प्रामा वड़े एहसास जो बचपन वेच मना ते दिलांच परे गया सन मैं समय दांके बचपन ती अजादी मस्ती ते खुल आदमी नू संकीरन ता रहत कर दन दिया मैं अपने माँ प्योदा एकलाई बच्चा सां ते हां मेरी माँ मैं कुछ मीन्यादाई सां जो दो आखाल चलानां कर गई मेरी पैन जाप्रावी सका कोई नहीं सी पर साड़ाट अबर संग्योक्त किसम ज्वाइंट फैमली दा सी मेरे ताईदा पुत्तर ते ती में थो काफी छोटे सां मैं उन्हों कुछड चुक चुक खडाया है मेरे चाचे दे दो पुत्तर ते एक ती ता मेरे बच्चे नाणोंगी छोटी उमर दे हन कारविच बच्पन वेले औरत तां सिर्फ मेरी कचाची सी जा फिर साड़े लाने चों वड़ी पैन सी जो अपने टबर चों बड़ी प्लेग पैन ती कली बची सी इस नल कारदी सकीती वड़ा वर्ताओ कीता जन्दा सी मेरी होस तो पहलेएं यदाव्या हो चुक्का सी मेरे वासते हूँ मेरी वड़ी पैन सी सोडां शारां सालां दी उमर विट जाके मैनू पता लगा के ये मेरी माँ जाई पैन नहीं ये सान उस वेले दियां कदरां केमता मा आते कोई पैन ना होन दे बावजूद मैनू कदी एकाट मैसूस नहीं सी होन देते पिंड दियां और ताने मा बड़ा प्यार देखे कदी मा दी लोड मैसूस नहीं सी होन देते किसे करों कुछ भी खालवां कोई चीज पसांद आए चुक लेवां कदी किसे ने नहीं सी रोकया पिंड आंड गवांड दियां कुडियां मुंडियां नल खेड दियां कदी पैना परामांदी थोड मैसूस नहीं सी होई आज भी किसे औरत तो मैनू कदे कोई संकोच जां वक्रे पान दा असास नहीं होन दा जिमें किसी अपनी पे अंजाम पर जाई जान ताई चाची नू बिना चे जगब लौंदा हुमा मैंनू कदी संकोच नी हुया ये बच्चपन दे मुंडे कुडियां दे काफी उमर तक मिल चुल के खेड़ दे रहन दा नतीज जाई इसलिए मैं मैं सूस करदा कि आंट गुआण दे बच्चेयां दा इकठे खेड़ना ते मुंडे कुडियां दा सांजे स्कूल आंज पढ़ना किसे भी व्यक्ती दे शक्सियत उनू निखारन विच काफी सहाई हुम दे हन कुडियां दे जा सिर्फ मुंडेयां दे स्कूल विच पढ़नाल शक्सियत विच दूसरे लिंग प्रतीक किसम दे चिजक जा संकोच पैदा हो जान दे एक आठ जा दूरा पन अगलेरी जिन्दगीच पूरा नहीं हम दा ते इंसान एक पासर ते असंत तुलेत जया हो जान दा चोथी जमादेम ते आन देन तक जो पिंडा तकरीबन दो मील दूर आवा गत बंगले दे मिडल स्कूल च होया मैं अपने पिंड तो सिवा कोई शेयर जां कोई होर पिंड भी नहीं सी देख्या जिन्दगी दा केरा इनना सीमत सी के बारली दुनिया विच विचरंदी लोडी मैसूस नहीं सी कीती किसे ने अंग्रेजां दा राज सी पिंड विच पुलिस दा सुपाई आजय ता अंदर लोक जाई दा सी असी उंज बहादर वी बड़े सां पर जे पुल्स दिखाई ना देवे साधी पिंड विच एक पर्स राम बमन नौजवान कांग्रिस दा करिंदा हुंदा सी वैसी पिंड विच के अमिनिस्ट विचारता रादा वद जोर सी ये पर्स राम हा रोज न्यानियां थी नौजवाना हथीं कांग्रिस दियां चंडियां बड़ा के शामनू पिंड जलूस ना निकले ता समझी दा से कि परसराम नो पुलिस वड़के ले गई नहीं ता जे परसराम पिंडच होवे ता जलूस ना निकलन दा स्वाली प्यादाने सी उन्दा साधी नजरे वजादी दा शैदाई एक देवतास रूप इंसान सी जिसने देश दी अजादी वास्ते सब कुछ गुर्बान कीता उस परसराम दा अजादी तो बाद अते देश दे बटवारे तो बाद की बनेया कुछ पता नि उदा किती नानी सुनेया शैदाजाद देश दी स्यासी अपोताप ते कुछी शत्रंज बाजी विच उएक मुरे वांग नेस्तो नाभूदी हो गया जापदाय लागला पिंड बंगा शिही दे आजम सरदार पगत सिंग दा सी हर साल बंगयां दा मिला लगदा सी एप पर्स राम बच्चेयां ते नौजवाना दे स्कूल जलूस लेके उथे उस मेले विच इनकलाब जिन्दाबादे नारे लोंदा हर साल शामल हुंदा सी अजादी वास्ते जागरती जो साड़े बच्चेयां विच उस पर्स राम ने पैदा कीती शायद केसे होर लीटर ने नहीं कीती इस पर्स राम नौँ असी अपने वड़े मास्टर जी जिन्नाई दिली सनमान दे सी देलोनौ वेकरनौ अजवी कई वार लोच दै बच्च पंदा इक होर किरदार वी आज तक मैंनौ नहीं पुल दा साड़े पिंडे एक हरी जन औरत सी अजवी मैंनौ सकी मावांग दिखाई दन दिये मैं सारा सारा दिनौ स्कोल बताओं दा सी उदे अपने पंज पुत्तर सन वड़ा पुत्तर मेरे बाप दे हान दा सी मैंनौ कारदयाने कदी उथे जान ते खान पेन तूं भी नहीं सी वरजिया सोच दां के अज भी जो मैंनौ किसे हरीजन पासों चीज लेके खान वेच जाउनानाल मिलन जुलन कोई संकोच नहीं बशर्ते के सफाई होवे यह मेरे बचपन दी याते मेरे माप्याँ दी खुल दिली दी देने साड़े कार्च कदी नहीं सी होया के मैं कारवेच किसे भी काम करन वालेनू चाहेओ किसे भी जात ब्रादरी दा होवे चाचात आया जाँ चाचीत आई कहके नाम बुलाया हुए नाम लेके बुलाण नाल चंडाई हो जांदी सी सोच दा कि उच नीच ओदों सी जहून कि अजादी मिलन नाल सी आर्थिक ते समाजिक तौर ते पच्छडियां जातियां दा ना हरीजन राखके ते पक्के कारपिंडां तो बार बनाके जुदे गुर्दवारे मंदर तरमशाला बनाके ते जुदे जुदा समाजिक सु हूलतां दे के समाज दे इस पच्छडे अंगनू सदा ले नखेड के नी राख देता आज दे उच जातियां दे किन्ने कू बचे ना जातियां दे वड्यानू चाचा ताया जाँ चाची ताई कहके बिलाओं देने कि ये समाजिक तोर ते पक्का पाटक पाके साड़े स्यासी लेडर ते ना ही पच्छडियां शिरेणियां दे खांदे पींदे लोक इना गरीबां दे ना उते अपने उल्लू से दे नहीं करी जारे ए गरीबता जिते सी पक्के तौरते उत्थे हन सोगो अग्ये नलू भी निकर गए हन कुझे ना शिरेणियां दे दो तिन पुष्टी अमीरां स्यासी लेडरां ते अफसरां दे बच्चे इना गरीबां दे नांते मिल दियां सोहूलतां दो ही अत्थी लुटी जा रहे हन ते विचारे उत्थे दे उत्थे हन मैं एक दिन चंडिगाड डॉक्टरी दी डिगरी दे कोर्स वेच दाख ले पीम्टी लेए कारांते आये प्रिक्यार्थी विखे नब्बे प्रतीशत पच्चडियां शिरेणियां दे बच्चे सन जो कारांते आये सन एस सिम्त्यान लेए गरीबां दी गरीबी दी आडवेच ए अमीर पुष्ट दार पुष्ट अपने टिड मोटे करी जा रहे हन ते पच्चडि होई गरीब सिर्फ वोटां दी पंड बन के रहे गे हन जिनन दी कीमत सिर्फ दो कपड़ेयां शराब दी बोतल जा चूठी हला शेरीना लदा केती जान दी है वो बउश रेणी मिलेया जुलेया पाई चारा जो मैं बच्चपन वेच खुल दिली नल मानेयां अज खेरूं खेरूं हो गया है मेरी मानसिक हालत ताकुल वंसेंग विर्कदी कहाणी तूडी दी पंड वाले बज़ुर्ग नायक वाली है जिस्ती सेरुते चुकी तूडी दी पंड वगदे पाणी उच खुल गई ते उधे कलावे पार पारे कठे करंदे बावजू तूडी दे तेनके बिखर गई ते विचारा डबड बाईया नजरा नल वेक दाई रह गया मेरिया अखा सामने इस समाजिक पाई चारे दे टांजेच तरेड आया कदरां कीमता दा निगार होना शिरू होया कमजोर ते समाजिक तौरते पच्छडिया शिरेणियानू बरबरी दा हक देन दी आडवेट समाज नू दो फाड करके ना जातियानू पक्केत ओरते बाकी दे समाज नालों निखेड देता इना दी गरीबी ते पच्छडे पंतों खुद गर्ज हरीजन अमीरा जिना चुकन्याने अपने गोत जटावले लिखले हन अते स्यासी लीडराने लाब लेया ते ए विचारे उन्ज दे उन्जी पच्छडे दी पच्छडे खड़े हन अजाद पारदी इस नीती नू दूरों सलाम ए नहीं केना जातियान उच्छा चुकन्ली सुहूलता दी लोड नहीं पर सुआलता ही है कि के साधी अजदी स्यासी नीती ए मंतः पूरा कर दी है मैं चौत्भी जमाद दे अमत्यान दिगाल केती सी एमत्यान मेरा पहला इमत्यान सी जिस विच पता नहीं मैं अपपे पास हो गया कशों पास कर देता गया सी दरसल असी सारे मुंडे पास हो गय सा, जंकार दिते गय सा, उना दिनाच पिंडानियां कुडियां स्कूल नहीं सी पढ़ दिया हो दिया, जे किसे ने कुछ पंजाबी पढ़ नहीं हो वे तक गुर्दवारे जाके पढ़ दिया हो दिया असल, उस चोथी प्राइमरी नूँ पास करन विच मैनू जो खुशी मैसूस हुई, उन्हीं खुशी शायद पीएचडी करन विच वी मैनू मैसूस ना हुई हुई, मेरा ख्याल है छोटियां जमातानू खास करके प्राइमरी क्लास संच कोई बच्चा फेल नहीं सीखिता जान्दा, उनके से उच्ची मत्यान वि चंदा नहीं दे सकते, जान दान रूपी चंदा नहीं दे सकते फेल ता अर्थिक पक्खू मापे हुंदेने, पर फेल कर देते जान्देने ननने फ्रिष्टे, वा नी अजाद देश दिये उन्तिये, बल्ले वे जनता दे नेता गणू, तुसी वास दे रहो, लोग पामे तडफ दे रहान, ते देश पामे निगरदा रहे, ते देश ता पवेक, ए बच्चे, पामे मों दोड़े जान्दे रहे, मैं गुलामी दी सिफ्ट नहीं करदा, पर देश दे गुलाम हुंदेया हुयां भी, इंज कदी नी सी हुया, जिना ने साधियां गुलामी दिया, जंजीरां, तोडियां, उता लद गए, अपनियां अहुतियां दे तना डांदे, जो अपने स्वार्थ लई, अपने आत्मादी अवाजनों दबादेन विच, उक्के हेच कचाहट नहीं रखदे, मजबी एकायां ते मजबी संकीरन ताच जकड़े लालची लोकाने, पबलिक स्कूलानों गुरुआं पीरां ते बजुर्गां दे नांदे के दुकान ना खोल लें यहां, जिते पैसियां दी सौधे बाजी विच पोले पाले बच्चेयां दी बच्चपन पूरी तरा मदोले आ जा रहे हैं, यह स्कूल खेरात, मतलब डोनेशन दे आसरे वड़ियां वड़ियां इमारतां बनाई बठे हैं, कई-कई एकड़ जमीन द स्कूलां दा, जो मां बाप आपना पड़ा सकते हों, ता अपने बच्चेयां दिया टूशना रखोंड, जिते पब्लिक स्कूल एक पासे अपनियां कुझ दुकान ना खोल कि अमीरां तो पैसे बटोर रहे हैं, ते बच्चेयां दे लक कुबे करी जा रहे हैं, दुजे प आसे साधी अजाद देश दी लोकतंतरी सरकार, कुझ सरकारी स्कूल जिते पड़ाई दियां पूरियां सो उलता नहीं, मास्टर मास्टर नियां पड़ाउं दे नहीं, सिर्फ अपनी तनखान पानी दन दे हैं, खोल के कूख सुती पई है, सोचदां के मुडली सिख्या सार योग की सेदा भी हुए, चंगी मुडली सिख्या दा हक नहीं, क्योंकि सारी जम्यवरी सरकार नहीं उठा रही, इस करके प्राइवेट स्कूल नुमा दुकाना खूलन दी आग्या दिती गई है, जिते पैसियां दी लोटती मजबी, संकीरन ता, तंग ख्याली दे वर्गी करन बच्पन तों ही बच्चेयां दे दिमागा चे बीजे जन्दी है, जे प्राइवेट सिख्या साधना दी जाज़त देनी है, ता काल जान ते युनिवस्टियां वास्ते दिती जा सकती है, बच्चे दा बच्पन ते मुडली चंगी सिख्या दी पवित्तरता, हर क्या नों इस तों वांजा क्यों रख्या जा रहे है, मेरे विचार वेट मजबी रंगत वाले स्कूलां वेट चाहिओ किसे वी मजब देहून बच्चेयां वेच मानसिक संकीरन ता पैदा हूं दी है, इना स्कूलां मेच मजबी चुक्काओ कारन बच्चे दी उदारता ते शक्सी विशालता हुतते अच्छा असर नहीं पैंदा, मेरी मुडली सिख्या सरकारी स्कूलां चोई, जा थोड़ा वड़ा होके पहला एक खालसा स्कूल, फेर एकारिया हाई स्कूल वेच एक-एक साल विद्या प्रापत किती, ता किसे मजबी रंगने मैंनू नहीं रंग पामी एक साल में खालसा होस्टल चवी रहा, जे थे सिख्यी मर्यादा दा बोल बाला सी, पर अटवी जमात तक सरकारी स्कूल चपड़ के हर मजब दे बच्चियां ते अध्यापकां दे संपर्ग चरह के उदार ता दी नहीं पकी हो चुके सी, जिस तो मजबी संकीरन ता सारे तुब के तिल्क गए, ते कदी एक मजब दी दूसरे मजब होते बड़ोतरी माननू नहीं खुबी, स्कूल दी शुरू दी अरदास जा आरती दे अच्छे मानसे असरता रह गए, पर इना ने किसे लकेर दा फकेर नहीं बढाया, मैं समय दा बच्चे दी मुडली सिख दे मजबी संकीरन ता तो रहत होवे, ता अग्गों किसे भी मजबी रंग दा कॉलेज जा या उनिवस्टी वेट, कोई हानेकार का सर नहीं होंदा, इस दा मतलब नहीं के बच्चे नूतार में सिख्या ना देती जाए, सो गो सारे तर मादा मूल, मानव तरम, स्कूल विद याच लाजमी होना चाहिद है, इस दे नाल शेरियत दा विशावी लाजमी होना चाहिद है, इस करके कॉलेज दे युनिवस्टी ता पामे किसे मजबी जा समाजे के काईयां दे हों, पर स्कूल सारे सरकारी होने चाहिद हैं, ते हर बच्चे नूँ इको जाई मुडली पच्चडियां जाती हैं ते आर्थिक तोर ते कमजूर वर्गां दे बच्चयानों आर्थिक सू उलतां दे के पढ़ना लाजमी कर देता जाए, ता नौकरियां आध वेच राकमे करन दी लोडी नहीं रह जाएगी, ते दसा सालां वेच यहालात बदल सकते हैं, पर वोट प्राइमरी तक जदू मैं पढ़दा सी, कोई फीस नहीं सी हूंदी, अठवी तक फीस नहीं तक फीस चार ते छे आने हुंदी सी, इहुजी ममूली फीस देनी कोई खास होखी नहीं सी, पामियो दो पैसा बड़ा मेंगा सी, चोदा आने मतलब अठासी पैसे मन, चाली सेर कनक, तेसे पाई कसेर के ओविकदा सी, इसले इस फीस नो भी पूरी जादी माफ कराउनली बेंति अपने स्कूल दी दो एकड़ जमीन वाई, ते हेड मास्टर ने फेर भी फीस दी कोई माफी ना किती, ता मेरे बाप ने हेड मास्टर कुट कड़िया। मामला मसा रफा दफा होया, पैसे री कीमद आई खोरू दारं देन्दा, साड़े पिंडतों कोई चार मील दूर शंकर पिंड विच छिंज मिला लगदा हुंदा सी, जेस्च चंडी, गडम, पैल वाननां दे कोड, ते होर मनो रंजक खेड़ां, ते गाणे वजाने हुंद लोग बड़ी दूरो दूरो ये चिंज मिला विखण हुंदे साँ, एक सल मैनो इस मेले जानली एक टका, मतलब दो पैसे मिले, ओधो रुपए वेच दो अठानिया, चार चुवनिया, अठा दुवनिया, जा सोला अने हुंदे सी, एक अने वेच दो टके, चार पैसे, अठ मुझत अरश्चा दे मुन्डे रत्तू कुल गया थे, उन्हों भी मेले जानली त्यार कीता, उन्हें अपने बाप ते फिर अपनी मा कुलो पैसे मंगे, जो रोन कुर लोन थे, पिट से अपे दे बाब जूद ना मिले, आखिर असी दो में इक टका लेके, चार पंच मेल प यह नहीं के साधा होर खान नू जी करदा सी, एनिया जलेबियां काफी सन, एने विट सा डे खान पीन दी काफी तसली हो गई सी, इक तेला बचया, परतन तों कोज देर पहला रतू पयान लगा, मैं सिग्रेट चो तू आंकड़ने, उथे एक सिग्रेट वाला होका दिन्दा स के डबी तार दी तेले नू वज्जा मार दी, उस टेलेफोन खंबे दी फोटो वाली डबी वेच चार जन चे सिग्रेटां सान, जर्द रतू खेड़ी पया गया, तांसी यो डबी खरीद ली, इस तरह उसी दू में एक टके वेची सारा दन मिला देखके वापस मुड़े, रत्तू नू भी नहीं सी पता थे, मैंनू भी नहीं सी पता के सिग्रेट चों अगला के तू अंकड़ी दे, उन्हें बढ़ियां फूका मारी यांते, फिर मैं भी कोशिश कीती, पर उस वेच तू आना निकले, असी फूका भी बार नू मार देसी, आखिर कार असी यो डब जान दा के 11-12 साल दी उमर वेच वी एनी सी पता के सिग्रेट च अग लगा के तू अंकड़ी दे, इन्हें नहीं सुगों एवी यकेंसी के सिग्रेट सिर्फ तू अंकड़न लेही हूं दी है, अजदा 11-12 साल दा बचायना गलां ते शायदी यकें कर सके, गल कार्या सां फ जान दे ची फीसान ना मत्र नहीं सान, सोगों प्राइवेट स्कूल लां वीचे भी सरकारी स्कूल नाड़ों वद फीसान लेंड दी आगया नहीं सी, इप्राइवेट स्कूल बाता करके मिशनरी पावनाल चलाये जान दे सान, ते अजदी दे संगर्ष वेच इना प्राइ जना दाई को एक मन्तव फीसान दे चंद्याराई पैसा को मना हुए, उस वेले दे मास्टर वी आम तौर ते लगनाल बच्चयानू पड़ों दे सान, पावी कुझ-कुझ माडे थी कम चूर मास्टर वी सान, पर बहतात चंगे थी सुहेर्थ मास्टरां दी सी, ट्यूशन जो आज दे विद्यकटांचे नूं कैंसर वंग लगी हुई है, ते कुण वंग खा रही है, इदा ना निशान नहीं सी, मास्टर स्कूल दे वक्तों वद पड़ों दे सान, पर सारी दी सारी जमात नूं खास करके उना स्कूलानू जिनाने बोड दा फाइनल इंत्यान देन हुई, इवद पड़ाई किसे लालच धले नहीं सी कराई जान दी, सो मुईसली कराई जान दी सी, कि स्कूल दे उस्तादां वास्ते बच्चेयां दे नतीजे चंगे निकलन, इस वेची स्कूल दी उस्तर दे नां सी, ते इहो दे आपकां वास्ते इज़त दे मान सी, आज आज दे आपकां दी विद्यार्थियां वेच दे समाज वेच ओ इज़त मान ना होन दा गिला कर देयां, पर अज दे आपक ने कदी अपनी पीडी हेठां सोटा मार के फेर के वेख्या, अज दा आम दे आपक कुछ गिने मिने सतकार योग दे आपकां नू छड़की, किनी क तन दे ही ते बेलाग लगन नाल अपने विद्यार्थियां दी पड़ा इदा ख्याल रखदे, ट्यूशना पड़ाउन वाले ते उस दे नाल लगदी बनदी बेमनी नाल, अपने ट्यूशना वाले विद्यार्थियां नू नाहक नंबर दुआन वाले, ते ट्यूशना प्राइवेट कॉल्जान दे प्रिंसिप लान दी एक समागम करके मैंनू मुख मैं मान देतौर ती सद्यार। सरकार दी ग्रांट देर नाल ते पूरी नामिलन दी शेकायत कर देयां। उना दे प्रदान ने दसिया कि प्राइवेट काल जान दे कुझ दे आपकानू साल डेट साल तो तनखानी मिली। मैं मैसूस किता ते पुछे आपक किमें काम कर दे हन। इना विटों कुझ ने अपनिया कोठियां किमें उसार लेंगा हन। कि ये सारा जुगार त्यूशना नाल खड़ा नहीं कीता। मिरा विचार सी के हो जे दे आपकता डिस्मिस कर देने चाही दे हन। जो साल साल डेट डेट साल तनखा नाम मिलन दे बावजूद आर्थिक तौरते इनने परफुलत हो गये सान। उनान। तनखा दी की लोडे। कोई है रानी वली गाल नहीं की हुणे कुछ दिन पहलों पटे आले एक टेक्स छापे वेचे हो जे दे आपकां कुडूँ असी असी नब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब लख दी संपती दे कागस दे रुपई प्रापत होई हा। गल चल दी दूर चली गई। मैं गल बचपन दी स्कूल दी का रहा ह। जी में क्या माडे चंगे द्यापकता होदूँ भी सी इक को दारन दन दा। मास्टर चांजी राम ते मास्टर गुर्णाम सिंग दा प्राइमरी स्कूल दा फरकता मैं 10 चुकां। उन मिडल दी गाल कर देया। पन्जमी जमात ताँ आवा गत बंगले दे स्कूल ची केमे न केमे निकल गई। छेमी कुछ आखी हो गई। साड़े पेंड ते स्कूल विचकार कोई दो मील दा फासला सी। इस विच कार कई मुरब्यां एक मुरब्यां पच्ची एकड़ता हुंद है। दीक लंबी चोड़ी चरगा सी। जिस विच वणा ते करीरां दे द्रख ते चाड़ियां सान। छेमी जमात्तों ते सत्मी जमात्तों विच खास करके पड़ाई विच रुची ना हुन करके स्कूल एक हुआ लगदा सी। एमें बद्दे रुद्दे स्कूल नों तुरी जाई दा सी। प्यारा नाल देलों नहीं। असी काफी सारे मुंडे कई वरी अपने बस्ते चाड़ियां चुलो का जा वणा नाल टंग के खेड देते डेले पीलां खांदे रन्दे सी। जद स्कूलों छुटी दा वक्त हुन दा सी ता बस्ते चुक चूरी रोटी खा के करानू परत जाई दा सी। मैं पड़ा इच काफी कमजोर सां। चेमी जमात होता जिमे के में पास हो गया जा कर देता गया पर सत्मी ओखी हो गई। मैंनू एक मास्टर टकर गया जीत सेंग जो नाल लग दे पेंड फुराले चक नंबर एक सो पंजदा सी। मैंनू ही नहीं वो कईया नू टकर गया। दरसल उनू इरखा सी ते उन नहीं सी चौंदा के साड़े पेंड दे मुंडे पड़ जा। उदे पेंड फुराले देता च्याली मुंडे पड़ देसन। साड़े पिंड दे नौ मुंड़े वियो दी अख विच रड़क दे सान, जद कोई साड़े पिंड दा मुंड़ा ना पड़े, ज़ा फेल हो जाए ता उनू बड़ी खुशी हुन्दी सी, उनू मुंडे कुट्टन दा शौक जया सी, ते साड़े पिंड दे मुंडे ता जद लगे उन चंड दिन दा सी, इसे करके कई मुंडे स्कूल छट गए, मैं ता सी पूरा निकम्मा पड़न दे मामलेच, वो अंग्रेजी पड़ा होंदा सी, ते मैंनू अंग्रेजी तो कई नी सी होंदी, हर रोज पेले पीरियेडी मुरमत हो जान दी सी, मेरे नाल दा मुंड जो मुकांदपूर पैंट चकदा सी, ते असी इको डेस्क ते बैढ़दे सा, बड़ा निकम्मा सी, एक दिन ता उस मास्टर ने बिना कोई स्वाल पुछे ही साड़ी मुरमत कर छड़ी, कोट खान नूवी में पक चुका सी, ते काफी टीठ हो गया सी, मैं होसला करके किया क मास्टर जी तुसी साड़ी कड़ो स्वाल ता कोई पुछे ही नहीं, ते उन जी सानू डंडे मार देते, उना जवाब देता स्वाल पुछे ते वी तो अनूखेडा जवाब होन, ते दे नाली मेरे दो चार होर टका देती हैं, गल ता उस मास्टर दी ठीक सी, ते कुट खा मैं हमेशा रस्ते वाणी पासे डस्क ते बैड़दा सां, ते दूजे पासे मेरा साथी मुंडा, इस करके के पहला मैंनू कोट पैजाए, पहले ते फेर मैंनू कोट पैंदी दा नजारा माना, क्योंके कान फड़ा के चित्तड़ा ते पिट ते डंडे वाजदे सां, हाट थोड़ा जब पिशाब निकल जानदा सी, जो सिर्फ कच्छा ज़ा निकर पॉन करके साप पता लग जानदा सी, मैंनू बड़ा हनांद मिल दा सी, एक कोट ते पिशाब निकलन दा सुमेल वेक के, कई बर मैंनू दूरी मार भी खानी पैंदी सी, खेर इस मास्टर नू वें बसता चुक्के चला जाया कर, गैर हाजरी नहीं लगेगी, फीसा ता मैं पहली दूजी तरीख नूँ दे देंदा सी, ता जो नाना कट्या जाई, खैर फेर ता मौझे लाग गई है, पंजार उलरां दी सजा लेनी ते बास फिर सारी छुटी, खोर कुछ पड़न दी लोड़ी न रह गई, यकीन जानना, ये मास्टर पंजार दी बजाई, साथ रूलर ता टका दन्दा सी, पर पंजाहां चो कोई रायत नहीं सी मिल दी, ये सिलसला कई मिने चल दा रहा, इक वार साढ़े पेंड़ दे मुंड़िया ने सला केती, के स्कूल जान दी बजाई, ये जड़ा मड़ा शेर चले आजाई, सर्ब समती नल, जदों ही फैसला हो गया, ता मैं क्या तुसी चलो, मैं दोड़के तु आड़े नाल राल दा, मैंनु आज़दी तन खा रूलर खा आण दियो, ता जो एक काना जुर्माना ना लगे, मुंड़े मान गए, ते मैं उस मास्टर को जा पुंचा, जो दुआ, मतलब प्रेर तो पहला हूँ, अपने साथी दे आपकाना लगलां कार रहा सी, मैं बेन्ती कीते के मास्टर जी मेरे आज़दे बंदे रूलर मार लो, मैं शेयर जाना है, वोदी काफी हेटी होई होनी है, मेरे ख्याल च, उन्हें मैंनू दो चार बुरियां पलियां क्या के उत्हों दुड़ा देता, ते मैं बक्की दे मुंडिया ना लार लगा, ते असी सारे उस तेन स्कूल दी बजाए शेयर दा गेड़ा मार आई, दूसरे देन मैंनू पहले पीरिड विच्ची उस मास्टर ने खड़ा करके अपना कुट्टन दा काफी शॉप पूरा कीता, ते मैंनू किया के हुन सारिया हद्दा लंग गया है, अज तो तेरी ये सजा माफ हो गई, उस तो बाद उस मास्टर ने मैंनू मारना छड़ देता, इह हुजे भी अद्यापक कहलाओं देने अपने आपन, जो वा लग दी विद्यार्थियानू पड़ाओं दी बजाएक टीट अपरादी बणाओं विच्च कोई कसर बाकी नहीं जड़ दे, साड़े पिंड दे वसनीक वैसे काफी लड़ाके मनने जान दे सन, इस करके वी थी मास्टर जीत सिंग नलवा पैन करके साड़े पिंड दे मुंडे काफी लड़ी अख़ड दे पड़ाईच टीट हो गये सन, ते काफी था पड़ाईच छड़ चड़ा गये सन, साड़े पिंड दे किसे मुंडे ने वांड तो पहलां दसमी भास नए सीकीती, अपराधी बिर्थियां दे पनपन दी गाल दसना, इक वार साड़े नुवा मुंडे आंचों तेन चार पास वै, फराले पिंड दे सारे दे सारे मुंड़े पास हो गये, नतीज़ा निकलन तो एक दन पहलों साननू पता लगया नतीज़े वड़े देन असी सारे करपाना कुहाडियां थे लठीयां अपने करांचो चोरी ले गए ते राव इच स्कूल दे निड़े लुका के एक मुंडे नू रखी बठा आता प्रोग्राम सी के फिराले दे मुंडे कुटने ने जाद नतीज़ा निकले असी पहलों आके अपने हाथे आरचुक ले पर फिराली ये मुंडे नू पता लगया वो होर रहा थानी दोड़ दाड़ गई नतीज़े पिछो चूटिया हो जानियां सी इस करके स्कूल दे सजात हो तो असी बच गए पर हुन सोचदा कि माड़ा दे अपक अपने विद्यार्थियां विच अपरादी बिर्थियां कि में बलवान कर सकता है इस बारे शायद साड़े समाज ने योग त्यान नहीं दता ते इस समस्या दे हल बारे ता सोचे नहीं पर इस समस्या बहुत गंबेर है एहुजे अद्यापक हर समे होई हैं ते तक्रीवन हर स्कूल चूट हैं माड़ा मुटा ही फरक हुंदा है मैं कई वार सोच दां के क्यमे मैं इना हालात विचोंदी लंके ना पढ़ लेक्या ते नियां उच पद्वियां प्रापत कीतियां येदा कारण भी अध्यापक लियां खेर इनू चांद समझो जा मेरे चंगी पाग समझो मेरे बाप ने फीस माफ ना करन करके साधे स्कूल दे हैड मास्टर दे तेन चार पैना टका देतियां सी ते मामला बड़े ओखे होके रफा दफा होया सी मेरे जए नकम्मे विद्यारतियां दे फीस माफ कर देन दी भी कोई तुकनी सी बन दी केर मैं सत्मी जमाच चो फेल हो गया जो मैं होना ही सी पर बहाना जा कारन समझ लिया गया कि मेरे बाप ने हैड मास्टर नो कुटिया है नतीजे वज्जों मैंनो स्कूल चो हटा लिया गया ते पेंड दी दूसरी तरफ उनने ही फासले थे पाउल लिया ही वर नेकुलर मेरी जिंदगी तबाकरंच कोई कसर नहीं सी चड़ी होathy स्कूल वेचे को मुसलुमान मास्टर ने मेरी जिंदगी नो एसा मॉड़ देता है के मैं मुड़ पिछे मुड़ के नही। में थे एक सिक्थ ते दूजिया मस्तर क्यों किया है? ऐसलगे कि मेरे विचार वे की विद्याष ती मजब्दा ना कोई सुजोड है तये, ना रही कोई मूल विरोद ह masked. तमें एक सिख बच्चा हुंदेया हुया, एक सिख मास्टर मेरे ना चंगा सुलूग करदा, ते मुसल्मान मास्टर इना चंगा वर्ताओं ना करदा, पर होया इस तो कई उल्ट, इसलिए मेरा यकीन है के द्यापक ते विद्यार्थी दिरिष्टे जो मजब कोई था नहीं र बच्चे नू अपना बच्चा जानके पड़ाओं दे सन, पहले तो दुझे दिन जादे मास्टर जी क्लास्ट पड़ाओं आए, तो नमा विद्यार्थी हुन करके मैनू सबग सुनाओं ली आख्या, ए उर्दू ते फार्सी पड़ाओं दे सन, एक ता मेरे लिए फार्सी नमा विशा होन करके ते दुझे पड़न लिखन दा सुबा आई ना होन करके मैं चुप चाप उठके खड़ा हो गया, ते कुछ भी ना सुना सक्या, ते किसे सुवाल दावी जवाब ना देता, कुरसी तो उठके मेरे मुड़े ती हाथ राख मास्टर जी ने इस प्यार त अपने आप ते शरम है, मैंनो बिठा देता गया, ते क्लास थी पड़ाई हुं दी रही, मैं ता जमें तरती ची गड़्या गया हुआ, कुछ नहीं पता लगया कि की पड़ाया, कितों तक पड़ाया, मास्टर जी ते क्लास विच्चों चले जान बाद हाले एक पीडियड ह और रहन दा सी, मैं बसता समेठ एकला ही कारा गया, आके फार्सी ता नमा काईदा, ते ओधा उर्दू तर्जमा खरीद दिया, करीदन तो बाद ख्याल आया कि मेरे बसते जिकाईदा था पहले ही सी, खेर, जो सबक मास्टर जी ने पड़ाया सी, मैं सारा ही फार्सी ते जड़ मास्टर जी ने हस बे मामूल मैंनू सबक सुना लगी होकम देता, ता मैं उठके खड़ा हो गया, मास्टर जी ने क्या काईदा उठाओ, मैं उत्तर देता, मास्टर जी काईदे दी ज़रूरत नहीं है, एक सिर्यों लेके सबक पड़ाया सी, कि नहीं पड़ाया सी, फार्सी ते तर्ज में समेथ ठीक जंगल सुना मारया, पावे मैं ना पाया होया सबक भी सुना देता, मास्टर जी ने मैंनू रोकिया ने, जद मैं सबक पूरा कर देता, क्लास सारी सुन जी होगी, मास्टर जी ने अपने हाथ वाड़ा रूलर टेबल उते रखके, उठके स्कूलर फाइनल चौन जो इम ते अन स्कूल बोड़ दा हंदा सी, खासी पूजिशन आई, ते मैंनू अग्गे पड़ाई लई, दो साल दा वजीफा मिल गया, इनना फरक पादेता, एक मास्टर दी अपनी विद्यार्थी प्रती सुहिर्द पांचने, ओधन तो उर्दू मैंनू फारसी ठीक ग्रामर देयादा आरते बोलन ते समझंच काफी मुहारत पैदा हो गई, उर्दू अजवी मैं वर्तदा, अपने पुराणे दोस्ताँ वाकफानू चिठियां रिखन लई, किसे सेमिनार जा कांफरेंस विच जो मैं बोलन जा बैस करन ली, नोट करदा, ओवी आम तोरते उर्दू विच्ची करना, सेमिनार पावे इंग्रेजी जा पंजब बीदाई होगे, मास्टर जी दी शक्सियत मेरे अंदर पूरी तरंकार कर गई, इना दा तरीका सी कि गर्मिया विच स्कूल तों बाद तोप बहुत सक्त होन करके, बच्चेयानू कारी सी, पर मुसल्मान मुंडियानू वजू करके नमाज पढ़नू किया जान्दा सी, ते हिंदू सिक्थानू प्यार नल किया जान्दा सी, कि काफरो तुसी वी रबदा ना ले लवो, तुसी वी रबदा ना ले लवो, फिर टाई तिन कंटे खूब पढ़ाई हूं दी सी जद सूरज कोई दो रस्से रह जानदा सी, तांस आनू तोर दिता जानदा सी महाल ऐसा सी के जिमें बच्चे अपने प्योतों पढ़ना सिख दे हो कोई पैसा इस पढ़ाई दा नहीं सी, क्योंकि ट्यूशन दी बिमारी होनी दिनी हाले शुरूर नहीं सी हुई इदा कोई ना तक नहीं सी जानदा, सारे मास्टर ही बहुत प्यारते लगनाल पढ़ाऊं दे सान, ए नहीं के कदी सजा नहीं सी मिली, पर पढ़ाई तो नहीं, किसी होर इलत जांग गलती तो जरूर टिक जान दी हां सान, एक वार अठमी जमात विच हैड मास्टर साब जो सा मेरे मास्टर हां दे एक मीटिंग कीती, असी वेले आप वो अपना सबक याद कर दे सा, मेरे नाल दा एक मुंडा महिंदर काफी शिरारती सी, असी दो में बाँ फड़न दे छुदान दा मुकाबला करन लगते, हैड मास्टर जी ने दफका मार के सानू मना कीता, मास्टर ज पिशाब निकल के पजामा पे जिगया, ओदो स्कूल कच्छियां पजामा नाली जाई दासी, दरसल मैंनू पहला पजामा ओवी कर दे बने खदर दा अथमी जमाद जा जाके प्रापत होया सी, में दर दा पिशाब निकल अवे के, हे बदम बदबख्त कह के मास्टर जी ने होर बेंत नाम आरे, में हंदर दे बेंता नाम पेंडते मेरे मामनू काफी तकलीफ होई, मेरे मुह असुबाव की निकल गया, मास्टर जी मैं पिशाब कर दें था तब मैं भी बेंता नि मारतू बच जाना सी, नतीजे बज़ों मेरे दो होर बेंता पह गई है, साटता बड पर पुराना तजर्बा काम मागया, एहो जी सजा मुंडिया में कोई बेज थी वाली गल नहीं सी गिनी जान दे सी, पर फेर वी क्लास जो सिरकड विद्यार्ती होन करन कुछ कुछ मैसूफ जरूर होया, सोचे अग्गों तो कदी एहो जी हरकत नहीं करांगा, यह जीब जी कदी एहो जी बत्त में जी जंगलती नहीं करांगा, कुछ देर पिच्छों जी करदा सी पेरी इंटिग के मास्टर जी तो माफी मंगा, पर क्लास विच हेठी होन तो डर्दियां ये ना कर सक्या, इस परिवर्तन ते इस प्रण ते डटिरें ती इना सत्कार योग मास्टरा के इन दा नतीजा एक होर उदारन नाल दस दाहां, देश दे बत्वारे तो बाद में अपने नमी मुड वसे पिंड दे कूल, नूर मेल, जिला जलंदर द्वबा, आरिया स्कूल विच दस्वेंच दाखल होया, इत्थे वी में क्लास दा पहले नंबर दा विद्यार थी सी, बत्वारे ता जोखम चलन तो बाद वी ते पड़ाई विच लंबा विगन पैन दे बावजूद, मैं दसवें जमाद देंत्यान चों, जो उस वक्त पंजाब उनिवस्टी दांत्यान होंदा सी, अपने जिले चों पहले नंबर ते आया सांते उनिवस्टी दा मेरिट प्लियासी, दसन वड़ी गली है कि साड़े हिसा आपते मास्टर उन्जता बड़े चंगे सान, ते विद्यार्थियान बहुत लगंते प्यारनल पड़ाउं दे सान, पामें जिन्नी वार मर्जी स्वाल समझलो, अक दे नहीं सान, पर न्यायें दे कुछ ज्यादा ही पक्के सान, जे करोंभक वज़ों देते स्वाल ना करके आओ ता जने स्वाल ना करों नहीं डंडे गिन के मारते सान, कोई लिहाज नहीं सी कर दे, कोई वाद डंडा नहीं सी मारते, मैं कदी भी कारदा देता काम किते बगैर नहीं सी जान्दा, एक दिन कामता में किता हुया सी पर पर कपी कुदर्थिकार फुल गया, मेरी व्यारी आये तह में सचो साच दस्या, मास्टर जी ने यकीनता कर लिया पर सजा माफ ना कीती, मैंनो दो जा तिन रंडे हत्थां थे खाने पई, हत्थां थी साथ था शायद इनी मैसूस ना हुई, पर मानसिक तोरते बड़ी चोट वजी, क्योंके क्लास विच मेरी साख सी, मेरे नालदे डस्क ते एक लड़की बैठती सी, जो हेड मास्टर साब दीती ही सी, ते हेड मास्टर साब पिंडी दास सेट बड़े बाईज़त शक्स सामते, ते मैंनू बहुत प्यार करती सान, मैंनू अपना बच्चा समझ के, उनाने कर और जान दी खुली इजाज़त दिती हुई सी, इस करके मेरे देल वेच उना दी लड़की दी बहुत इज़त सी, ते उवी मैननू कुछ वड़ा हून करके, बड़ी इज़त नाल वेख दी सी, क्लास वेच दिखास करके उस लड़की दे सामने डंडे पैनते, मैं अपनी हद तक मैसूस कीती, पर कर कुज नहीं सी सक्दा, सारा दिन सोचदा रहा के की कीता जाए, आकर स्वय मान रखन लेक तरकीब सुझ गई, मैं आओना मास्टर जी दा दिता है सावदा कामता रोज कार लेना, पर कापी दिखोनी कई बंद कार देते, कापी डेस्क चपई होनते भी क्या देना काम नहीं कार सक्या, नतीजे वजो रोज दो तिन डंडे पैने शुरू होगे, साटता लग दी सी, पर कसी सुवट के जर जानी, आखर मास्टर जी भी परेशान सी थी, क्लास भी हैरान सी, कि मैं काम करना क्यों छड़ देता, उस लड़की ने भी दो तिन वार कार गय नूँ पुछिया, पर मैं कोई उत्तर ना देता, आखर निराश होके, हिसाब दे मास्टर जी ने एक दिन मेरी हेड मास्टर साब अगिश कैत कीती, कि मैं काम करना ही बंद कर गया, हेड मास्टर जी नूँ इस तो पहल नूँ अपनी लड़की तो पता लग जो का सी, मैंनू सद्या गया थे, मैं सब कुछ सचो साच दा सेता, मैं तो कापी मंगवाई गई तो मास्टर जी थी, हेड मास्टर साब हरान रह गए, कि मैं सारे दा सारा दिता हुए काम, रोज दी रोज कर दा रहा सा, हिसाब दे मास्टर जी ने मैंनू कलावे चला के प्यार दिता दिकिया, कि मैं तो गल्ती हो गई मेरे दिल चुस मास्टर जी दी इज़त अथा वद गई उना सारी गल कलास्ट दसी थी क्या ये मेरी गल्ती है ये ता सी नमुना एक स्वे मान दा जिस दा जाग मेरे अंदर मेरे मिडल स्कूल दे मास्टरां खास करके सूफी मुहमद दीन मास्टर ने लाया पर मातमा दी दियाना ले स्वे मान आज तक मैं हथों ने खोया चाहे कई वार मैंनो काफी नुकसान वी चलना पिया एक दो वारूच पदवी दियां असामियावी हथों गवाईयां जो एक वार जाके मंगण नाली मिल सकती हैं सन पर आत्मा ने मंगण दी अजाज़त ना दिती इस स्वे मान नो पालन लई ही मैं जिन्दगीच बहुत मेनत कीती है जो मेरी काम्याबी दा एक बहुत वड़ा कारण है पर इस साब दे मास्टर जी दी मिसाल ने मैंनू जिन्दगी वेच एक होर वड मुला सबक भी सिखाया वे कि अपनी गल्ती एक मजबूत शक्सियत दा इंसानी इंज मान सकता है कोई माडा मोटा ने अपनी गल्ती नो ताकत वेच हुंदियां भी मान लेना ते क्या देना कि मेरी गल्ती है एक परपक शक्सियत थे द्रड़तादी निशानी है कमजोर ही नहीं कमजोर शक्सियत अपने गल्ती कदी मंदी ही नहीं ते जन तक तोरते तो उका ही नहीं स्कूल वे इंज वको वकरी पदर ते जिसमानी सजा से के ते उस सजा दे वक वक असर वेह के मैंनों यकीन हो गया कि जिस्मानी सजानाल कोई बच्चा जब बंदा सुधार या नहीं जा सकता फिर वी इनसान गलतियां करता है ते मैं भी कीती है ये ना पक्का सबक से के वी जद मेरी बारी आई ते मैं गलती कर गया B.S.C. पास करके मुड़ थोड़ी देर लई अपने ही पुराने स्कूल दो अबबा आरिया स्कूल नूर मैल चद्ध अपक लाग गया उथे मैं भी बच्चा नू जिस्मानी सजा देती पर पोली-पोली इक विद्यार्थी मेरे वांगों सगो में तो वी वद टीट मैंनो टक कर गया दो-चार दिना तो बाद मैं ही पाप गया कि मेरे वाड़ा ही केस है मैं उन्हों दो-चार दिन जदा सद के समझाया ते बड़े प्यार ना लोन होसला देना शुरू केता ते सजा देनी बंद केती दो हफ्तेयां विच्छी वदियार्थी चलतू रहा इस तो बाद मैं उस स्कूल विच्छ को एक साल पड़ाया पर कदी किसे बच्चे नो जिस माननी सजा नहीं देती इस स्कूल दी ही जा विदियार्थी यां दी गल ही नहीं सो को बच्चे वास्ती हर थांटू को दी है एक वार मेरा लड़का जनमेजा छोटा जया कोई चार को साल दा सी कोई गलती कार बठा मैं उदे थपट का देता ते गलती मनननू क्या पर उने गलती ना मननी मैं आनू लट्ता तो फड़के पुठा गार देता पर उस फेर भी गलती ना मननी मननू चाटपट मैसूस होया कि मैं सक्त गलती कार रहा सा गुस्से दे वास होके मैं फोरन उनू चाती ना ला लिया बच्चा पामें छोटा सी पर मैं समय दां, बच्चे दा भी स्वयमान चोटी उमर ची पुंगर दा ते प्रबल हुन दां, जिनना किसी वड़े बन दे दा, जिस इंसान दा स्वयमान चोटी उमर ची पुंगर दा ते प्रबल नहीं हुन दा, ओ अपना स्वयमान अगली उमर विच भी नहीं रख सकता। मैं मन्दा हां कि मैंनों गुसा बहुत हो ते बहुत छेती होंदा। कोई गल्थ कम देख के मैं छेती की ते जर नहीं सकता। ते फॉरन पढ़क उठदा। पर मेरा गुसा कदी भी दो-चार मिंट तो वद नहीं होंदा। जिस नल गुसी हुआ उ विच मैं खोदी रूंदा। पता निंग। ये मेरी कमजोरी है जा शक्सियत दी मजबुती पर मैं किसे बच्चे नूँ भी कोई होर मार दा नहीं चाल सकता। ये बच्पंदियां रंग बरंगियां सजावां दा नतीजा है कि सजा तो डर भी नहीं लगदा। ते इनू ग अच्छा हुए चाहे कोई नौजवान। स्कूल वेच बच्यानू जिसमानी सजा ता एक पासे मैं समझ दांके वड्यानू जा नौजवाना नू जो पुलिस सजा दिन दी हो वी उल्टासर कर दी है। सजा ता पहली कटनी ओखी हुन दी है जो मैसूस हुन दी है। उस तो सजा पाउंड वड़ा टीट हो जान्दा है ते अप्रादी बिर्ति उस विच परबल होने होन लग दी है। तेदे नाली सजा देन वड़ा वी इंसानी बिर्ति ते सोच तो उखड के हैवन्ना नौवी बत्तर हो जान्दा है। मेरे विचार वीच सजा पाउंड वड़े न इन वाले दी आत्मा कसाई दे पहला बकरा बड़न वांग एक दो बार ता आवाज देन दिया पर वली वली आत्मा दी आवाज मद न हो जान दिया ते आखर खामोश हो जान दिया इस संदर विच मैं सोचदां के एप पुलिस जो तसद्द कर दीया ते गैर इंसानी तसीह जा पामेत सिह अपरादियां ते आत्मा दियान क्यों ना दिते जान दे हुन क्यों एक इंसान दूजे दी पीड कुरला हाट ते चीकां वास्ते सुनके फेर भी अपने हथानू नहीं संकूच दा क्यों हो दे देल्च तर्स ते रहाम नहीं अपच दा इस स्वेच ता कोई शक नहीं के कुछ पुलिस वाले भी काफी श्रीफ हुन दे हन। कहिता देवता सुरूप हुई हुन दे हन। खास करके अफ्सर श्रेड़ी विच परक्सर इना दी विगडी हुई कुरक्त शक्सियत इना दे चेरियां ते साफ लिखी जंदी है। पंजाबी पुलिस ता अपनी सक्ति ते गैर इंसानी वतीरे बारे सारे देश्च पर सेद्ध है। जेस आदमी ने इस मैक में विच खास करके ठाणयां विच काम किता हुए, वो तब आमें सिवल वर्दीच भी हुए दूरों दिस पेंदा है। इक ता शकल ही कुरक्त हो जांदी है ते दुझे बुली भी आंकार ते कटिया कि समदी हो जांदी है। जे शकलों ना भी पछानयां जाये ता बोलों तो फट पछानयां जांदे। इसे तरां जिना मास्टरां दा आचरन दी वतीरा कटिया हुए, ते इक चंगे अधे आपकदियां कदरां कीमतां दा मालक ना हुए। उधी शकल भी पुफुट के उधे अंदर लेदी निशान दे कर अमरीका दे राष्ट्रपती लिंकन उधे ओधा संबालन दे उधे कुछ मित्राने किसी व्यक्ती दी सिफ्थ सिफारिश कर देयां किया कि इन्हों अपनी कैबिनेट विच लेलो लिंकन ने उत्तर दिता कि उन्हों स्व्यक् तैक दे खुद जिम्मेवार हुनद है इनी धेर दीयां जिंदीयां कर तो टताां चेरे उत्युक्रियां जान थियां हिंते चेरा बदल जान्द है एéta गल मैंनु बिल्कुल ठीक लग दिया चेरा परवाव इंसान दे अंदर लेनु पर क्रता दन्द है इस करके पेड़िया अगलेरी जिन्दगी थी पॉंच चोटी उमर विच माँ बाप दी सोबत सिखलाई थी मुडली सिख्या विच अध्यापकां तो प्रापत हुन दिये। जे उस विले इंसानी कदरां कीमतां कच्चिया राजान ता जिन्दगी थी पांद विच कुरक तते कटिया हाला तते व्यक्तिया नलवा पैणनाल इंसान अच्चिया कदरां कीमतां छेती खो बैठता है। अपनी जिन्दगी चो दारन देंदा मेरे पिता जी दे तिन प्रासन दो वड्डे जिडे पहलों अकाल चलाना कर चुके हन ते एक चोटा जो 96 साल दी उमर वेच सुर्गवास हुए। मेरे पिता जिनादी हुन उमर एक सो दो साल ची सेतनाल जिंदगी दिया नांद मान रही हन। जद पंजावीच वड्डी प्लेग पहिता सारे टबर जो काफी वड्डा सी चों सिर्फ एक चार प्रा बचे सन। सडेक सके टबर जो सिर्फ एक लड़की बचे सी, जो एना दी पती जी लग दी सी। इस नूँ एना चोहां प्रावने ती जान के पाड़े आते व्याया वर्या, इक क्योंके अकले सांते हाला छोटी उमर दे सन, जो दो मुरब्बे नीली बारविच उना दे बापनों लाट हो एसन, हत्थों जान दे लगी। जदी जमीन बहुत का ठोन कारण जब तक के नीली बारविच पहुंचे ता मुरब्ब्यां दी जमीन हत्थों जा चुकी सी, नतीजे वजों जमीन मामले ठेके थे लाके खेती कर दे रहे, इक ताया ते चाचा ता फाज विच परती हो गए ते मेरे पिता जी ते वड़े त पिंड खेती कर दे रहे, मैंनू सुर्थ है के दो जोगानल, तकरीबन डेड मरब्बे, मतलब सेंती एकड़ दी खेती सी सड़ी, जो मेरे पिता जी तकरीबन कल्यी संबाल दे सान, स्वेरे तड़के उठ, दोनो प्राद, दुपैर तक दो एकड़ जमीन दी वहाई कर दे स दा जोताला तड़कसार बाकी लोका वांग दुजी जोग जोड लेंदे सान, इन्नी मेन दे पाब जूद शाम नू कोड कुष्टी कर दे सान, दो फजी परावांदे पैसे बारों भी आजान दे सान, इस करके पिंड़च अपनी जमीन ना होन दे बाब जूद भी चंगी पर तीथ सी, इस ओखी कड़ी नू मिलके कटन दाही नतीजा है कि आज तीजी पुष्ट तक वी साड़ा संग्युक्त टबर मतलब जॉइंट फैमली है, पावे मैं ते मेरे बच्चे जुदा कमांदे खांदे हां, ते मेरे चाचा जी ते लड़के इंगलेंड चपना कार पर साड़ी जैदा धालां तक वंडी हुई नहीं, जमेन ते पिंड़ दा कार बार मेरे ताया जी दे पुत्तर दे हावाली है, ते मेरे पिता जी उस दे तब बरनाली रहन दे हां, साड़ी पास तक कदी कड़ाई ही आउंदे हां, क्योंकि शेर वे चुनां दा, देल नहीं पर वर्तारे ते ऐसास वेच सके पराई हैं, लड़दे वियां ते सके परामवाग, एक दुझे वास्ते जब बच्चियां वास्ते पैसा खर्च के कदी ए मैसूस नहीं कीता कि किसे बेगाने वास्ते कीता है, जम वापस लेंड दी आस होवे, व्याशादियां दे लेंड वी सांजे तौरते कर देयां, ये मापयां दीक बहुत वड़ी देने कि अपने टबर विच कदी मन नहीं उकताया, दूसरी बच्चपन दीक बहुत वड़ी देने मेनत तती अन्थक मेनत, मैं जाद अठवी जमात वर्नेकुलर फाइनल पास किती, ता मैनू 10 रुपे मिनना दो साल वास्ते वजीफा मिलन दे बावजूद मैनू पढ़ नो हटा लेया गया, उना दिनाच दास रुपे थोड़ी रिकम नहीं सी हंदी, इस वेच स्कूल दियां फीसा ते होस्टल च खान पीन ते सारे खर्चे करके भी रुपे दो रुपे बच जान दे सान, खेर पढ नो हटा इस करके लिया के पढ़ के एकड़ पटवारी बन जाने, साड़े पिंड विच पढ़ा इधर वाजी नहीं सी, स्कूल नो हटा के मैनू खेती दुबल्ले आ गया, मैं अपने पिता जी नाल हलां दा, पूरा पूरा जोता लां दा सी, असी तड़के दो वजे उठक अगले हल ते, मैं पिछले हल, दो एकड़ जमीन, दपैर तो पहला वाकी साल हैं दे सा, जवान सा, पर हैता जे लुआई सी, कोई तरस नहीं सी किता जान दा, जिस दन हली नहीं गया, सारे डंगर माल ले, चारा कटके, कुतरे वाडी मशीन ताई लेओना, मेरी ड्यूटी ह दे से, मैंनू याद है, गर्मियां विच पड़ी होई, चरी जुआर दियां तेन परियां वटके, मशीन ते त्यार रखनियां पेंदियां सा, हाल चड़ के, ताया जी मशीन चरी दे रूगदया कर दे सा, ति मैं हाथ वाडी कुतरे दी मशीन गेड़ दा हंदा सी, ताया दूली दी हिम्मत नहीं सी हुंदी कदी वी, चरी विच रस बहुत हुंद है, उस रस नाल रोज गिर गिर के मशीन दी अगली फर्ष कच्ची उंड़ दे बावजूद वी, सीमेंट नणूवद पकी चिकनी ते साफ हुंदी सी, कपड़े लाके सिर्फ कच्छा पाके मशीन गेड़ी दी सी, मेरी आखां अगे हाला वी, उत स्वीर साफ दिखाई पैंदी है, पैरां दे अंगूठे आं दे नौआ तो अगे, पैरां थलेओं पसीने दी रोड वगन लग दी सी, मेनत तां बहुत सी दे कम वी अउखा सी, परे पसीने दी रोड वेक के मनूई का जीब किसम दा अनन्द मिलदा सी, ये अनन्द ते तसली सिर्फ मैसूस ही किती जा सकती है, इनू ब्यान करना मुम्केन नहीं, सारे चारे नू कुत्रा करनतों बाद इंज मैसूस हूनदा सी, जिमें किसी अखाडेज बहुत वड़े पैल वानू टा के मल मारी हुए, ताया जी दा खोश ठेरा वेख के ते उनना तो थापी लेके एंज मैसूस हूनदा सी, जिमें किसी त्रे लोक की उते फते हासल किती हुए, मैं अपने पिता जी नाल सारा सारा दिन तपदियां तो पामिच कनकदी वड़ी किती हुए, असी बराबर बैटके नाल नाल प्रात्तां तर दे हुए से सारे वड़िया नाड़ा पहले है सुथरी वड़ी कर दे सा, कम सा फामिट नाल ना तो पिता जी नू पसांदी नहीं सी, इस पको मैननु कदी होना भक्षे ही नहीं सी, शाम नू खड़े हुए, छेता में जानी आसि आपनीया प्रांता लाइए कित論 गिंडे हुए क्योंकि साध्डी कीती वड़ी जुदाई दिस्दी उन्दी सी। उस वक्ताई समझनी पैंदी सी के नी सकती क्यों हैं। पर बाद वेच जो इस मेनद दे नतीजे निकले उस नाल माननू बड़ी तसली हुई। जिस दन हली नहीं गया, सौन पादों दी गर्मीच पंज- कमाद दे मुसल मतल मुएं बनना भी कुई सोखा कम नहीं सी पर इस सारे कम मैथोड डट के करवाए गया, सब तो आखी फले आ नाल कंक दी गहाई उन्दी सी, कांड बहुत लड़ेया कर दी सी, दिलों में अर्दास करे दी सी के कंक थोड़ी हुवे तान चंगा, ये कर दी कंक ज्यादा हुननाल हफता दास देन वद लाग जान्दे सान। सोचदां जेव बजपन दी दुआ पूरी हुई हुँदी तप उखे मर देंदे। पर जद कंक दी गहाई खतम हो जान्दी सी, ता बार मुरबे तूतां दी छाहे, चपडी दे कंडे, लकडी दे मानी हुए। वैसे ता मैं सौन काफी तकड़ा, पांज मिन्टां दे अंदर अंदर लमा पमा ता सौन जाना, पर उतक्त पोश्वाली मैं नूनी पुल दी। इत्थी बास नहीं, पिता जी थे, ताया जी हुरां दे, काम दे, खदर दे कपड़े भी मैं ही छपडी दे पान मैं स्कूल ची पढ़ दा सा, ते छुटी आए दे अगे कम वाले मोटे कपड़े खूदे चले विच तो उननू सुट दे जान दे सान, तब पिता जी पुछ दे उन दे सान, क्या जी तैनू सढ़े कपड़े आंचो मुश्कॉन लगा कि नहीं, स्कूलों हटा लें तो पिछ किसे तरा दी रोक नहीं सी, सो गो तुन तुन के मैंनो खुआया प्याया गया, इस करके सक्त काम करन करके काफी खुला खान पीन नाल, मैं जिसम दा करडा था बहुत सी पर मोटा नहीं सी, जो दो बटवारे मगरों सी, जिलंदर जिलेच पिंड चूहे की विच आके पहलों मोडवसेबा कीता था उस पेंड विच खुँआं दा पानी बहुत डुंगा सी, जे कुई पर यां टिंडां दे हल्ट दा, एक कुतावी पादे वेता केंदे सन मुंडा जुआन हो गया, मैं पर यां टिंडां आल, हल्ट दा, डेड़ गेड देदन दा सी, इस दो साल दी खेती पिच्चों पता नी कि में साड़े बजुर्गां दी मन सुमत पह गई, मैंनो मुड स्कूल दाखल करवा देता, वरने कुलर तो बाद उना दिना विच दो अंग्रेजी दियां जमातां, जूनियर ते सीनियर, दो सालांच पास करनियां पेंदियां सन, साड़े पिंडो कोई वी पंजी मेल दू, ननकाना साब विखे एक बजुर्ग मास्टर, प्राइवेट तौरते दो में जमातां एक साल विची करवा देंदा हुंदा से, मैंनो ननकाने साब उस पास दाखिल करा देता गया, इस तरह एक साल फेल होके, ते दो साल खेती ते रहके, मैं उमर विच तिन साल पड़ाई पक्खों, पिछे पैचुका सा, ते एक साल जूनियर, सीनियर पास करन विच फालतू लग गया, कुल चार साल मैं अपने हम उमर पड़ा नालो पड़ाई पिछे रह गया सा, पर जो इस तजर्बे तो मैंनो इस तो बाद दी पड़ाई ते कम काज विच फायदा होया, वो नोखाई है, ते शायद किसे विरले नू एलाब होया होई, ननकाना साब दे खाल सा स्कूल विच प्राइवेट क्लास विच एक स जर्बा से, पामे साधी क्लास था बाकी दे स्कूल तो वकरी सी, पर किसे तरां वी वकरी गिनी नहीं सी जान दी, अंग्रेजी थे सिर्फ अंग्रेजी दी, दिन रात साल पार पड़ाई ने मैंनो अंग्रेजी लिखन पड़न विच जो ग्रेमर ते होरना पका तो मुहारत दी, उस नाल मैं फेर किते मार नहीं खा दी, इस स्कूल दी स्वेर दी प्रेयर मित्र प्यारे नू हाल मरीदां दा कहना, अज तक मांच वसी हुई है, इस स्कूल च मैनू होस्टल दा पहला तजर्बा होया, उमर दा कुछ बढ़ा होन करके मेरे विच स्वय विश्वास दार नहीं सी, उस वक्त मेरा वजीफा था खतम हो चुका सी पर खर्चा खर्चे थोड़े होन कारण कार्द्यानू कर्च लोन कोई खास हुखा नहीं सी, पोस्टल दा सारा खर्चा साल तकरीबन अठटतर रुपए होन्दा सी, जेडे मुंडे दा खर्च दास रुपए हो जब उन्हों सी फुजूल खर्च केंदे उन्दे सी। इस कोल्च एक बहुती लगनवाले खेड़ना देन चार्ज पास फुटबॉल खेड़ना शुरू केता है। इस मास्टर जी दे सिखाई काफी सिर्कड में फुटबॉल देखे डारी हुए हैं। याद एक वर मैच हो रहे हैं। सियाल दे देन सान मास्टर जी ने ओवरकोट पाया है। जिब बाच हाथ सान साधी टीम गोल करनती आई था है और मुक्के थी मास्टर जी ने गोल गोल केंदेया। उक साथ विच सुत्ते सी दी जिब बाच विचों मीटियां मुठियां पार क स्कूल दाखल होया जो मेरे पिंड़तों सिर्फ सत मील दी दूरी थे सी मैं होस्टल दा कमरा लेलिया। पामे आम तौर थे साइकल होत्ते पिंडों यांदा जान्दा सा छे मीनिया पिछों तो होस्टल चीरान लाग पिया। ते सिर्फ एतवार जा चुट्टी वाले देनी पिंड़ा होंदा सा नंकाना साब दे स्कूल ते होस्टल दावातावन बहुत रोचक सी होस्टल दी दिवार जो कच्ची मिट्टी दी बणी होंदी सी नालीक बहुत बड़ा बाग सी संक्त्रया मालतेयां दा कच्ची मिट्टी दियां कंदा अफ गान्नी राशे बणाया कर जो इसकंच खास मुहारत रख देशन असी कंद टपके संक्त्रेया माल्टेयां दा बुरा पार ले होंदेशी सीताय चोरी पर ए मुहें मननू पौंदेशी ते संक्त्रेय माल्टे भी अत दे मिठे ते स्वादले होंदेशन एक गुर्द्वारे दी जमेंसियस करके कही दा सी क माल्टे बाब्बबी दे होंदेशन कीसे हो Gleich अपने बाब्बे दे भाग दे मलटे खान देया कीसे नूंक हिए राल मिलके रहना माडे चंगे नल वास्ता जिंदगी दै अपने आप दें निरपरता ते अपना पान दिर रल मिलके खाना खेडना इस समूविवक जिंदगी डे बहुत सुच जे सब कहन, जो शुरु विच इत्तों सिखे एक य। स्यालनू देसी के होटे खुझे य। खुझे पिंझाथ यो ब्ना आके देता गया, ताँजो स्यालनू रोच्वेरे एक पिंझे दूथदनल खाले करा, जद मैं पीपा लेके होस्टल आया ता जंगली बांदरां दे चोंड वांगर सारे मुंडे पीपे नू टूटके पैगे ते शाम तक की पीपा खाली हो गया सारा सियाल कार दे पुछ दे रहे कि पिनियां मुक गईयां की हाली है हौला मैं कैदेना के हालां बहुत पैगा ने हालां बहुत ने रही हालां कुछ थे मेरी मुल आइसर िनक हाल future मुमे काम पैगे ना जगा दिन मुत पीपा नहीं पर होग मैं नाह haar हालां पीप लूट क सथे विशाल न हॉस्ट्व दो दिन फ seems ता साफ दिखाई दिन दी सी जद अगले एत्वार मैं कर गया था हस्दियां हस्दियां सारे नू नाले गाल सुनाई ते आउन लगे नू इक पीपा होर बनवा के जटता ते क्या रड मिलके सारे खा लेना मेरे पिता नू खुराक दा बौत शौक सी जेस दिन कार गुसी हो ज जान देशन नाले कैना मरो पुखे एवी गुसा कड़न दा जीब तरीका वेख्या मैं आप खाणांच डंदी बजाए बाकी दे टबबर नू दुद तो वांजा रखो वैसे आप खाण नलू दूजे नू खुआ के जादा खुश हों देशन एत्तो ता के पशुआन होई जे कोई चंगा वैड का बल्द बहुत चंगा दोड़दा हुए तब पीपा पीपा देशी के उदा स्याल चुनू चार देन देशन इस तरहां दा खुले दिल दा पयो हुए ते होस्टल दे दा सांजी वालता दा रंग चड़ जाए तब फिर जिंदगी इच हाथ दी बाप ने लाई ते स्कूल होस्टल दी जिंदगी ने पक्यां कीती उस वक्त दी फार्सी दी पड़ी एक कहावत अज तक याद है ना माल कफे दरवेश ना आव दर गुरलाद मतलब ना फकीर दी हा थेडी च माल टिक दै ते नाई चाननी च पानी इस पॉंच ने कई वार म दोस्त मेरी इस पॉंच उते किंतु वी कर दे रहे हन पर मैंनू ये पॉंच उते कोई अफसोस नहीं मैंनू ये भी पता है कि मेरे कई दोस्त मेरे नालों वी विशाल हिरते वाले हन ते दिल दिलों मेरे इस वरतारे उते खोश हन टोक दे इस करके हन के किते मैं वितोंबार ना चला जामा। जद भी मैं कोई दुखी जान लोडवन देखदां, आत्मा दी अवाज उठ दी है, जिसनू दबाना उख्षा हो जन्द है, ना ही इसनू दबान दी कुशिश करदां। मेरे मन वेचे मुहावरा कार कार गया, कि मंगन गया, सो मर गया, मर के मंगन जाए। प स्कूल दी जिन्दगी ते वातावर्न केसे व्यक्ति निया आत्ता कड़ंच कारगर हुन दे हन। यह आदत जिते चंगी है, कई वर तो अनू जोखम ते अनसुखमी स्थेतिच भी पा सक दी है, ते मैंनू पॉंधी रही है। इक उदारन देना, मैं सोलन दे नेडे सम पू जाल्द मार गया है, नवा करिदन जोगे पैसे नहीं, अग्वों बजाई दी रुत है, बहुत परेशान है, मैं दास रुपए अपने कुल रखे बाकी दे, जो मेरे कुल पैसे सान उनू दे देते, आम तोरते जे इंज मैं पैसे जा मदद देनी हुए ता अपनी तरम पतन चोरी जां बिना पुछे दसे दे दना, मैं जान दां के मेरी आदत चंगी नहीं, पर जे पुछ के जन दस के देन दी कोशिश करां तक आटी काम्याब होया, उसे शाम नू एक गरीबडा जा पुलिस दा स्पाई आया, कैन लगा जी कल नू दवाली है, मैंनू तन खानी मिल मेरी बच्चे उडीक दे हुणगे, मैं पठे आले जाना है, मेरी पास कोई पैसा नहीं, मदद करो, उना दिनाच आज दे पुलसियां वांग सिपाई अमीर ते रज्जे पुजे नहीं सन, क्योंकि उदों इनना प्रष्टाचारते पुलेस लुट नहीं सी, मैं अग्गा देख्याना पिछा जेब च नौर पे बाच दे सी, वो नू दे देते, दूजे दिन दिवाली सी, मैं बिल्कुल जिब्वों खाली, मेरी पतनी कहें कि दिवाली है कोई मिठ्याई था, पटके लियाओ, बच्याँ वासते, मैं चुप दा चुप, आखर सारी विथ्या सुना मेरी करवाली ने काफी उच्चे नीवेश लोक सुनाये थे, अपने कुड़ों बचाई हुए, दस रुपे मैंनू देते, इस तरह मनाई हो दुवाली, मैंनू नमोशी दो बहुत हुए, पर मनी मन, मैं उस पहाडी दा हालच लोंदे दा, खुशियां पर याचे रहाती, अ संतुष्ट चेरे बार सोच के परसंता भी मान दा रहा, नमोशी दे निशान ता मिटी गए, परो खुशी दे परसंता अज तक भी बाकी है, हालांके मुड कदियो सिपाई मैंनू नहीं मिलिया, ते नाई यो पहाडिया, मथे लग गया है, मैंनू उना दे ना ते कर पते द भी कोई इलम नहीं, इस परसंता दे निशानी एक एह है, कि मैं मैसूस करदां कि जे हो जी स्थिती फेर पैदा हो जाए, ता शायद मैं फेर हो ही करांगा जो उस वक्त कीता से, क्योंकि मेरा बच्पन सारा ही पिंडा चे बीते है, इस करके पिंडा ते पिंड़ वा नाल मै मैं भी खास लगाऊ है, जो समझवोना वाली खास खिच है, जे मैं अपनी मर्जी दा पूरा मालक होँआं ता हून रेटायर होन तो पिछो अपनी जद्धी पिंड जा बसा, पर बाल बच्चे ते कारवलयां दा भी ख्याल लखना पन्दा, इसले शेर वेची फास गयां, जद मैं एकला होन दा ता पिंड चे बताया बच्चपन ते जवानी दे कुछ साल याद करदां ते, किसी हसास शायर दी कविता दा, ये बंद अपने आप मांचो फुट तुर दै, एक प्यारा सा गाउं और पीपल की चाउं, छोटा मकां था, एक आशियां था, छोड कर ग चाउं को, उस घनी चाउं को, शहर के हो गई हम, भीड में खो गई हम, तन्वाद